Hello my dear friends, मैं Praveen Kumar PK sir chemistry lecturer आप सभी का apex classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूं। देखिए दोस्तों, हम बात कर रहे थे p-ब्लॉक elements की और पी-ब्लॉक में अपन पढ़ रहे थे। यहाँ पे देखिएगा, आपने देखा दोस्तों जो आपका ग्रुप 15 जो निक्टोजन जो आपके पास में, निकोजन जो आपके पास में है, जिनको अपन नाइट्रोजन फैमिली जो आपके पास चॉकिंग एलिमेंट्स हैं, इनके बारे में हम स्टडी कर रहे थे, जिसमें हमने सब केमिकल जो इनकी प्रॉपर्टी है, जनरल प्रॉपर्टी में फिजिकल प्रॉपर्टी, केमिकल प्रॉपर्टी सब डिस्कस कर चुके थे। नाइट्रोजन जो है, डाई नाइट्रोजन को डिस्कस कर लिया, ऑक्साइड के उसके जो आपके पास में ऑक्साइड थे उनको हमने डिस्कस कर लिया दोस्तों। आपके पास में वहाँ हमने NH3 ammonia को डिस्कस किया, HNO3 जो आपके पास नाइट्रिक एसिड है उसको हमने डिस्कस कर लिया दोस्तों आपके पास में। अब हम सेकंड एलिमेंट नाइट्रोजन एलिमेंट के बाद अब हम डिस्कस करेंगे दोस्तों आपके पास में देखिएगा फॉस्फोरस को। ओके, फॉस्फोरस को डिस्कस करने के बाद दोस्तों आपको आर्सेनिक जो आपके पास में है, एंटीमनी जो है, बिस्मथ है, ये सब आपके सिलेबस में इंडिविजुअली यहाँ ब्रीफ में नहीं है, सिर्फ दो ही एलिमेंट है। Then हम 16 एलिमेंट जो आपका ग्रुप होगा उस पर आ जाएंगे। ओके, देखिएगा दोस्तों स्टार्ट करते हैं, इंपॉर्टेंट है, फटाफट सभी को लाइक कर दो, सभी लाइक करो और सेशन को सभी को शेयर कर दो। जब तक आप शेयर नहीं करेंगे भाई मजा नहीं आएगा, कैसे करवा पाएंगे। देखिएगा फटाफट जब जल्द से जल्द सभी को लाइक, सभी लाइक करो, फटाफट शेयर करो जल्दी। देखिएगा हम यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं, आज हम स्टार्ट करेंगे दोस्तों आपके पास में फॉस्फोरस। ठीक है, सेकंड जो आपका एलिमेंट है ना फॉस्फोरस, यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। क्लियर? तो लीजिएगा फॉस्फोरस के बारे में बात करते हैं दोस्तों। फॉस्फोरस जो आपके पास में है, देखिएगा दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे फॉस्फोरस में सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका एलोट्रोप्स के रिगार्डिंग रहेगा। यहाँ पे देखिएगा इनके जो एलोट्रोप है आपके पास में, यहाँ पे आप देखना चाहें एलोट्रोप को, एलोट्रोप्स जो है ये आपके पास में है। देखिएगा दोस्तों यहाँ पे लाइकवाइज फर्स्ट आपके पास में वाइट फॉस्फोरस होता है। क्लियर? ओके, सेकंड देखिएगा यहाँ पे हम डिस्कस करें, सेकंड जो है आपके पास में देखिएगा दोस्तों रेड फॉस्फोरस। क्लियर? ये आपके पास में देखिएगा रेड फॉस्फोरस होता है। ओके, देखिएगा आपके पास में ब्लैक फॉस्फोरस भी होगा।
इस तरह से कुछ एलोट्रॉप्स हैं जिनको आप देख पा रहे हैं, इस तरह से ब्लैक भी है, वाइट भी है और रेड फास्फोरस भी है। सेपरेटली इनको अपन यहाँ पे देखिएगा इंडिविजुअली भी अपन डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी हम बात करते हैं एक जनरल इंट्रोडक्शन इसका जो फास्फोरस से रिलेटेड जो है आपके पास में, जो एग्जाम में मोस्टली क्वेश्चन जो आपको देखने को मिलता है और हाईलाइट रहता है जो क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों सबसे मेन जो है इसमें ये है आपके पास में ब्लैक फास्फोरस। देखिएगा मैं बात करूँ देखिए दोस्तों आपसे रेट पॉइजन की, ओके, तो देखिएगा used in rat poison. देखिए किस किस में यूज करते हैं इसको, रेट पॉइजन में यूज किया जाता है। नंबर 1 रेट पॉइजन में, रेट पॉइजन में यूज होता है। सेकंड देखिएगा ये जो आपका मैच बॉक्स जो है आपके पास में, उसमें जो स्टिक्स हैं उस पर जो लगा होता है आपके पास में, मैच स्टिक्स पे यूज़ किया जाता है ब्लैक फास्फोरस को। ओके, अब यूँ मत करना सर कई कई में तो रेड भी होता है, लाल फास्फोरस वहाँ पे रेड देखने को मिलता है, नहीं, ब्लैक फास्फोरस को यूज़ किया जाता है। ओके, देखिएगा जो आपके पास में यहाँ पे बात करें, जो दोस्तों आपके पास में फायर वर्क्स है, इसमें भी आपको यहाँ पे ब्लैक फास्फोरस को यूज़ किया जाता है। ओके, तो इंपॉर्टेंट है आपके पास में ब्लैक फास्फोरस जो है आपके पास में, very important. Okay, clear, good. अब देखिए दोस्तों नेक्स्ट जो आपका यहाँ पे पॉइंट रहेगा, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, देखिए क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों, ये जो फास्फोरस है आपके पास में, देखिए इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन जो है मोस्टली एग्जाम में देखने को मिल जाता है कि देखिए यहाँ पे कि P4 ये आपका वाइट फास्फोरस है, what happened. Okay, देखिएगा यहाँ पे वाइट फास्फोरस है, ये रिएक्ट करता है concentrate H2SO4, sorry NaOH, जो आपके पास में कास्टिक जो सोडा होता है ना, sodium hydroxide, okay, caustic soda, वो भी कंसंट्रेट है आपके पास में, ओके, H2 solution है। ओके, इससे आप इसको रिएक्ट करवाएंगे तो देखिएगा दोस्तों यहाँ पे ये क्वेश्चन आपके पास में आ जाता है what happened. Okay, देखिएगा यहाँ पे ये अपने पास में इस तरह का एक क्वेश्चन जनरली देखने को मिलता है फास्फोरस से, तो यहाँ पे आपके पास में क्वेश्चन बन गया what happened when white phosphorus जो है आपके पास में react with concentrate NaOH solution, जो कि इन यहाँ पे कह सकते हैं एटमॉस्फेरिक जो आपके इनर्ट एटमॉस्फेरिक जो आपके पास में एनवायरनमेंट है, तो उसमें क्या होगा। ओके, देखिएगा यहाँ से इस तरह से क्वेश्चन बन जाता है दोस्तों, ये आपके पास में what happens when, okay, white phosphorus React with concentrate NaOH solution in inert atmospheric environment. Okay, atmospheric environment में ये जब इससे रिएक्ट करेगा तो what happen, क्या होगा उस समय। तो देखिएगा यहाँ पे इसको किस तरह से आप कंप्लीट करेंगे, ये लीजिएगा इस तरह से। देखिए दोस्तों ये जो आपके पास में व्हाइट फास्फोरस है, PH आपके पास में P4 जो है, ये आप लोग जानते हैं, बार बार क्या बताना, व्हाइट फास्फोरस है P4, right, clear. देखिएगा दोस्तों ये जो है आपके पास में ये कंसंट्रेट NaOH, clear, इससे रिएक्ट करेगा आपके पास में। ओके, then H2 आपके पास में है साथ में, ये लीजिएगा H2। Okay, तो इससे रिएक्ट करके देखिए क्या बनाएगा यहाँ पे, ये जो है इससे रिएक्ट करके हम यहाँ पे कहेंगे ये आपके पास में है 3, बैलेंस कर लेते हैं इसको। ओके, तो ये आपके पास में PH3 phosphine gas बनाएगा, फॉस्फीन, देखिएगा फॉस्फीन का फॉर्मेशन करेगा। यहाँ पे क्या करेगा दोस्तों, देखिएगा यहाँ पे PH, ये जो आपके पास में है, यहाँ पे अगर अपन बात करें तो ये आपके पास में फॉस्फीन बनाएगा, राइट, क्लियर। देखिएगा यहाँ पे PH3 जो आपके पास में है फॉस्फीन, ओके फॉस्फीन बन गया, ये आपके पास में बन गया PH3 phosphine, clear है। ओके, देखिएगा साथ में दोस्तों ये आपके पास बनाएगा इस तरह से, अपन कह सकते हैं NaHPO2, okay clear है। देखिएगा दोस्तों ये जो है आपके पास में, यहाँ पे अपन देखना चाहें तो आपके पास में ये NaHPO2 आपके पास में जो है sodium hypophosphite, sodium hypophosphite, clear हो गया आपको। तो दोस्तों इस तरह से देखिएगा ये जो है आपके पास में क्वेश्चन आ जाता है कि ये जो आपके पास में है, ये आपके पास में ये आपका NaH2, ये आपके पास में हो गया PO2। Okay, तो ये जो है आपके पास में P4 जो आपके पास में जो आपका व्हाइट अगर अपन बात करें यहाँ पे जो आपके पास में फॉस्फोरस है, ये कास्टिक सोडा जो NaOH है इससे रिएक्ट करके क्या बनाएगा आपके पास में PH3 का फॉर्मेशन करता है और NaH2PO2 ये आपके पास में क्या बना लेता है साथ में दोस्तों सोडियम हाइपोफॉस्फाइट बनाता है। ओके, ये फॉस्फीन का फॉर्मेशन करता है। तो एक तरह से अपन कह सकते हैं आपके पास में फॉर्मेशन ऑफ फॉस्फीन से रिलेटेड आपको अगर क्वेश्चन आता है कि आपको यहाँ पे फॉस्फीन का जो प्रिपरेशन मेथड है ये बताए, तो आप ये रिएक्शन को भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं उसके फॉर्म जो आपका क्रिएटिंग मेथड जो होगा इसका, उसमें भी आप प्रिपरेशन मेथड में भी आप यूज़ कर सकते हैं इसको, और क्वेश्चन भी आ जाता है। तो पहले मैंने उस क्वेश्चन को हाईलाइट किया है जो एग्जाम में डायरेक्टली आपको देखने को मिल जाता है। ओके, अब बात करते हैं हम, देखिएगा यहाँ पे फॉस्फीन को डिस्कस करते हैं। ओके क्लियर, देखिएगा दोस्तों फॉस्फीन जो है आपके पास में PH3, ये जो है फॉस्फीन है। It is also known as home signal gas. दोस्तों very very important second question भी अपन कह सकते हैं यहाँ पे। और ये जो है यहाँ से इस तरह से क्वेश्चन हाईलाइटर भी रहता है आपके पास में। होम सिग्नल गैस देखिएगा आपके पास में है ये, इसको क्यों कहेंगे होम सिग्नल गैस, देखिएगा it is also known as, it is known as home signal gas, right, signal gas. Clear दोस्तों, इसको होम सिग्नल गैस कहेंगे। ओके, ये जो है देखिएगा जो सी जो आपके पास में है, जो ओशियंस आपके पास में, उनमें जो शिप होते हैं उनको अप्रोच करता है, उनको जो है सिग्नल का यहाँ पे ये सिग्नल देने का काम करती है। ये जो गैस है ये इमर्ज्ड होती है, और किस तरह से इसका इमर्जन आप देखेंगे ये अपन डिस्कस करेंगे अभी। तो ये होम सिग्नल गैस है दोस्तों, क्या है आपके पास में, होम सिग्नल गैस। तो देखिएगा सबसे पहले हम बात करते हैं इसके प्रिपरेशन मेथड के बारे में बात करते हैं, राइट, क्लियर, ये आपका क्लियर है दोस्तों यहाँ तक। अब अपन बात करेंगे इसके प्रिपरेशन मेथड के बारे में बात करेंगे। पहले आप लोग ये देख चुके हैं, ये आपके पास में सबसे मेन बात ध्यान रखना दोस्तों, इसमें सबसे मेन ये जो आपका पॉइंट था ये आपके पास में था, ये एटमॉस्फेरिक एनवायरनमेंट की बात कर रहे थे। ओके, ये जो है इस तरह से एटमॉस्फेरिक एनवायरनमेंट है, इसमें आपके पास में है। तो ये आपके पास में क्या बन गया, जो आपके पास में फॉस्फीन जो है ये आपके पास में बनेगा, राइट, क्लियर हो गया आपके पास में। अब हम पढ़ेंगे दोस्तों फॉस्फीन का फॉर्मेशन या इसको किस तरह से आप प्रिपेयर कर सकते हैं। लीजिएगा नेक्स्ट सेकंड है आपके, ये आपके पास में आ गया सेकंड पॉइंट। यहाँ पे अपन देखेंगे प्रिपरेशन मेथड फॉस्फीन के लिए, किस तरह से आप इसको प्रिपरेशन कर पाएंगे इसका। देखिए दोस्तों ये जो है आपके पास कैल्शियम जो फास्फाइड होता है, कैल्शियम फास्फाइड जो है उसका हाइड्रोलाइसिस आप करवाएंगे, then आपके पास में क्या, किसका फॉर्मेशन होगा, फॉस्फीन का। तो यहाँ पे फर्स्ट जो है आपके पास में देखिएगा, यहाँ पे अपन कहेंगे hydrolysis of, by hydrolysis of, okay ये अपना फर्स्ट पॉइंट है, by hydrolysis of calcium phosphide. Calcium जो फॉस्फाइड है उसका आपको क्या करना दोस्तों, यहाँ पे हाइड्रोलाइसिस करना है, राइट।
तो कैल्शियम फॉस्फाइड जो है उसका आप हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो आपके पास में किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, PH3, ठीक है, फॉस्फीन आपके पास में बनेगा। किस तरह से, ये लीजिएगा, ये अपन ने लिया Ca, okay, 3P2। दोस्तों ये है आपके पास में कैल्शियम फास्फाइड है, ओके, ये आपका हो गया कैल्शियम फास्फाइड। इसको अपन ने रिएक्ट करवाया, देखिएगा यहाँ पे वाटर के साथ में, ये अपन ने ले लिया 6H2O, okay, hydrolysis करवा दिया। दोस्तों देखिएगा यहाँ पे इसको समझने के लिए अपन इस तरह से आप लोग समझ सकते हैं। ये आपके पास में था Ca, okay, Ca आप लोगों के समझने के लिए है दोस्तों ये केवल P2, right. आपके पास में HOH HOH 6 है आपके पास में, 6 टाइम है ना, तो इस तरह से देखिएगा इसको समझ सकते हैं कि आपके पास में टोटल जो है बैलेंसिंग आपको यहाँ पे एलिमेंट्री रिएक्शंस जो है देखने को मिल जाए बैलेंसिंग फॉर्म में। देखिए दोस्तों ये आपके पास में बन गया PH3, right, और दोस्तों देखिएगा ये आपके पास में बन गया PH3, right, clear है। तो देखिएगा ये आपके पास में बन गया PH3, तो यहाँ पे अपन लिख देंगे ये जो दोस्तों आपके पास में इस तरह से इसका फॉर्मेशन होगा, ये लीजिएगा यहाँ पे ये अपना हो गया 2PH3, ये आपके पास में फॉस्फीन बन गई। वैसे एक मेथड अपन देख चुके हैं अभी कि आप कंसंट्रेट NaO से जो आपका एटमॉस्फेरिक जो इनर्ट एनवायरनमेंट जो है उसमें भी आप रिक्वायर इसको जो रिएक्शन करवाएंगे इसकी, तो आपके पास में जो आपका वाइट फॉस्फोरस जो है P4 वो आपके पास में क्या देता है, फॉस्फीन देता है। सेकंड जो है आपके पास में ये भी अपने पास में हाइड्रोलाइसिस ऑफ कैल्शियम फॉस्फाइड से। देखिएगा दोस्तों अब आपके पास में सेकेंडरी जो आपके पास यहाँ प्रोडक्ट होगा, देखिए दोस्तों क्या होगा, बिल्कुल सिंपल सा है यार। Ca आप लोग जानते हैं दोस्तों OH की होल ट्वाइस, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है आपके पास में स्लेक्ट लाइम, देखिएगा CaOH की होल ट्वाइस अगेन आपके पास में है, और CaOH की होल ट्वाइस, तो आपके पास हो गया 3CaOH की होल ट्वाइस, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड आपके पास में बन गया, साथ में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड आपके पास में हो जाएगा। क्लियर है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हो गया। तो दोस्तों ये जो है आपके पास में इस तरह से अपन कह सकते हैं, ये आपका हो गया यहाँ पे प्रिपरेशन मेथड हो गया आपके पास में, राइट, ये आपका हो गया प्रिपरेशन मेथड, क्लियर, ओके। अब देखिएगा दोस्तों ये जो है यूज किस किस तरह से अपन इसको यूजेस काम में लेते हैं, तो यहाँ पे यूजेस को देखिएगा, इसके लिए वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों यूज जो है इसका, ठीक है, ये आपके पास में इन सिग्नल, देखिएगा इन सिग्नल के लिए यूज किया जाता है सबसे मेन इसको देखिएगा दोस्तों यहाँ पे इसको सिग्नल के लिए यूज करता है। वैसे दोस्तों अगर अपन बात करें यहाँ पे स्मोक स्क्रीन में भी इसका यूज किया जाता है, स्मोक स्क्रीन जो है ना आपके पास में उसमें भी इसका यूज होता है फारवेयर में, ओके। देखिएगा यहाँ पे अपन देखना चाहें तो इन सिग्नल में यूज होगी आपके पास में फर्स्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट है फॉर शिप के लिए, ओके ओके इन सी, जो आपके पास में समुद्र में जो आपके पास में शिप है उन शिप के सिग्नल के लिए इसको यूज करते हैं। ओके दोस्तों देखिएगा सेकंड जो इंपॉर्टेंट इसका जो यूज है ये आपके पास में क्या रहेगा, यहाँ इसको दोस्तों स्मोक स्क्रीन में भी यूज करते हैं इसको। ओके, वारफेयर में देखिएगा यहाँ पे स्मोक स्क्रीन के रूप में भी इसको यूज किया जाता है। ओके देखिएगा दोस्तों यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले अपन बात करें कि इसको सिग्नल की फॉर्म में किस तरह से यूज करते हैं। देखिए सिग्नल में क्या करते हैं कि आपके पास में टिन बॉक्स होता है दोस्तों, क्लियर। देखिएगा आप इस तरह से इसको समझ सकते हैं कि टिन के बॉक्स में कैल्शियम कार्बाइड ये आपके पास में है Ca, okay clear, ध्यान से समझना दोस्तों, कैल्शियम फास्फाइड और कार्बाइड ये आपके पास में है Ca3 plus इसमें अपन ने ले लिया Ca, okay, और ये आपके पास में है C2, right. ये आपका है कैल्शियम कार्बाइड और दोस्तों ये है कैल्शियम फॉस्फाइड। ओके, ये जो मिक्सचर है इन दोनों का, ये जो मिक्सचर आपने तैयार किया है यहाँ पे, ये लीजिएगा, इनका ये जो मिक्सचर है इस मिक्सचर को फिल किया जाता है किसमें, इसको फिल करना आपको देखिएगा, इस प्रोसेस को फ्लो डायग्राम से आप समझ लीजिएगा। इसको हम फिल करेंगे दोस्तों किसमें, टिन बॉक्स में। ओके, टिन का ये बॉक्स है आपके पास में, ये लीजिएगा, ये आपके पास में टिन बॉक्स है, इस मिक्सचर को आप इसमें डालिए। ओके, ये आपके पास में इस मिक्सचर को अपन ने इस बॉक्स में डाल लिया, क्लियर है। तो यहाँ पे ये जो है आपके पास में CaCO3 आपके पास में है दोस्तों, इसमें देखिएगा यहाँ पे ये मिक्सचर है, राइट। तो अपन ने ये मिक्सचर इसमें ले लिया, ये आपके पास में मिक्सचर ले लिया है, इसमें जो आपके पास में टिन बॉक्स के अंदर है, ये आपका टिन बॉक्स है, ये हो गया टिन बॉक्स, टिन के बॉक्स में इसको ले लिया। ओके, और देखिएगा इस बॉक्स को क्या किया जाएगा दोस्तों, इस बॉक्स पे अपन यहाँ पे क्या करेंगे, देखिएगा इस तरह से होल बना लेंगे, बॉक्स पे क्या बना लेंगे, होल बना लेंगे, राइट। ये बॉक्स में क्या बना लिया अपन ने, होल कर लिए, क्लियर हो गया। अब इसको बॉक्स को क्या करेंगे देखिएगा, इसमें सबसे मेन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यहाँ पे ध्यान रखना, यूज जो है सिग्नल की फॉर्म में। इस बॉक्स को अपन क्या करेंगे, वाटर में, सी में जो आपके पास में समुद्र जो ओशियन होता है, जो भी वहाँ पे जिसकी भी ड्यूटी लगी हुई है, सिग्नल जो आपकी शिप आ रही है उसको सिग्नल के लिए जिसकी ड्यूटी लगी है, वो क्या करेगा, कैल्शियम कार्बाइड और कैल्शियम फास्फाइड के मिक्सचर को इस टिन के बॉक्स में फिल करेगा और इसको होल करके और इसको क्या करेगा, इस तरह से वहाँ पे ओशियन में अंदर क्या करेगा, फेंक देगा। तो इसको क्या कर लेंगे, यहाँ पे ओशियन में फेंक देगा, इससे उस डायरेक्शन में जहाँ पे उसको डायरेक्शन देना है ना, उसी डायरेक्शन में जैसे ही ये वाटर के कॉन्टेक्ट में आती है दोस्तों, देखिएगा ये जैसे ही यहाँ पे वाटर कॉन्टेक्ट में आएगी, कॉन्टेक्ट विद वाटर, जैसे आपको पता है सी आपके पास में है, ओशियन जो है उसमें तो वाटर है, तो वाटर के कांटेक्ट में आती है दोस्तों, ये क्या होती है, इमर्ज्ड होती है। तो ओके, तो ये बर्न होगी यहाँ पे। ओके, देखिएगा ये इस तरह से अपन कह सकते हैं दोस्तों, ये आपके पास में इस तरह से ये जो है यहाँ पे अपन कह सकते हैं इस तरह से इमर्ज्ड होगी। ओके, तो ये इस तरह से यहाँ पे अपन ने ये जो है यहाँ पे अपन कह सकते हैं इस तरह से ये इमर्ज्ड होगी। ओके, बर्न होगी एक तरह से अपन कह सकते हैं। उससे क्या होगा, जो आपके पास में शिप आ रही है वो शिप जो है उसकी ओर क्या करेगा, अप्रोच कर, शिप को अप्रोच करेगा, जिससे शिप को क्या मिल जाएगा, सिग्नल मिल जाएगा। तो ये इसके बर्न होने से क्या मिलता है, यहाँ पे सिग्नल मिलेगा। तो यहाँ से शिप को क्या मिलेगा, सिग्नल मिल जाएगा। तो शिप जो है वो सिग्नल को रिसीव कर लेगा, यहाँ से सिग्नल को क्या करेगा, रिसीव करेगा। तो शिप को यहाँ से सिग्नल मिलता है इसके बर्न होने से, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा क्या होती है, इमर्स्ड होती है। इस तरह से ऐसा लगता है जैसे वहाँ पे समुद्र में आप अपन कह सकते हैं दोस्तों जैसे आग लग गई हो, बिल्कुल इस तरह से बल्ब की जैसे अपन जैसे बिल्कुल अपन देखते हैं ना, जैसे अपन कहीं रेल स्टेशन पे जाते हैं और अपने जो भी सिटी है उसका जो सीन देखते हैं तो वहाँ पे जो स्ट्रीट लाइट होती है रोड पे, तो अपने एकदम सिक्वेंस में दिखाई देता है ना, इसी सिक्वेंस में क्या रहता है अपने को यहाँ पे ये इस तरह से इमर्स्ड होती हुई दिखाई देगी। तो ये जो है ये आपके पास में फॉस्फीन गैस, ये जो है ना आपके पास में ये जो इमर्स्ड होती है, इससे जो यहाँ पे फॉर्मेट, ये जो आपके पास में फॉर्मेशन जो आपको नजर आ रहा है दोस्तों, यहाँ पे ये फॉस्फीन गैस है, PS3 है, ये फॉस्फीन गैस है, ये फॉस्फीन ही बनती है यहाँ पे। तो ये जो फॉस्फीन गैस जो बनती है वो इस तरह से इमर्स्ड होती है और इससे क्या होता है, जो आपके पास में शिप है उसको क्या मिल जाता है, सिग्नल मिल जाता है। तो ये फॉस्फीन गैस का सबसे मेन यूज होता है शिप को सिग्नल देने के लिए। ओके, स्मोक स्क्रीन के अंदर भी इसको यूज किया जाता है। सेकंड पॉइंट था, क्लियर है। तो ये आपके पास में रिलेटेड था फॉस्फीन से रिलेटेड। फॉस्फोरस में सबसे फर्स्ट दोस्तों अपन ने यहाँ पे फॉस्फोरस के एलोट्रोप्स देखे, साथ ही अपन ने देखिएगा साथियों जो आपके पास में एलोट्रोप है उसमें ब्लैक, रेड और जो आपका व्हाइट है उसका एक एक प्रिपरेशन मेथड और साथ ही उसका जो स्ट्रक्चर है उसको हम एक टेबल फॉर्म में डिस्कस कर लेंगे। और देखिएगा सेकंड जो आपके पास में था फॉस्फीन था। फॉस्फीन को देखिएगा फर्स्ट जो हमने मेथड यहाँ पे फॉस्फीन के रिगार्डिंग अपन ने डिस्कस किया, ये आपके पास में what happen when white phosphorus react with concentrate NaOH solution in inert environment. सबसे मेन इंपॉर्टेंट है इनर्ट एनवायरनमेंट के अंदर इसको आप, तो इस तरह से अपन ने देख लिया कि आपके पास फॉस्फीन और सोडियम हाइपोफॉस्फेट आपके पास में बनेगा और PS3 जो है होम सिग्नल गैसेस के फॉर्म में जानी जाती है। और इस तरह से अपन ने यहाँ पे फॉस्फीन का जो है प्रोसेस देख लिया। क्लियर हो गया आपको ये फॉस्फीन प्रोसेस भी। अब दोस्तों हम देखिएगा इस पर किस तरह के और क्वेश्चन PS3 से रिलेटेड क्वेश्चन बन सकते हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा क्वेश्चन मेरा यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे देखिएगा ये तो आपको क्लियर हो गया कि कुछ बच्चे कमेंट में कह भी रहे हैं कि सर इस ये तो एक तो चीज़ हमें क्लियर है कि आपके पास में ये जो कैल्शियम फास्फाइड था, ये जो आपका कैल्शियम फास्फाइड था, ये रहा आपके पास में कैल्शियम फास्फाइड, ओके, ये तो आपके पास में इस तरह से हाइड्रोलाइसिस होकर के PS3 phosphine बना लेगा, लेकिन CaC2 का क्या रोल है यहाँ पे, तो एसिटिलीन गैस भी बनती है दोस्तों साथ में। देखिए क्या किस तरह से, तो मैं इसको यहाँ पे आपको देखिएगा, इसको अपन यहाँ पे कंप्लीट कर रहे हैं अलग से, इस पॉइंट को स्पेशली आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। ये जो CaC2 है ना आपका, इस तरह से देखिएगा कार्बन की वैलेंसी 4 है तो 1 2 3 और 4, 1 2 3 4 कंप्लीट हो गया। और इस तरह से HOH, ये कैल्शियम कार्बाइड की रिएक्शन है, ये भी एग्जाम में देखने को मिल जाती है कई बार, तो आप लोग देखिएगा इसको। यहाँ पे ये इस तरह से देखिएगा दोस्तों, बिल्कुल सिंपल सा, या ये लीजिएगा क्या बन गया आपके पास में, ये देखिएगा CH triple bond और CH नजर आ रहा है आपको यहाँ पे, ये एसिटिलीन इस तरह से अपने पास में CH triple bond CH, यहाँ पे ये आपके पास में एसिटाइलिन जो आपके पास में बन गया है, एसिटिलीन गैस जो है ये इस तरह से ये गैस बनती है। साथ ही आपको देखिएगा साथ ही यहाँ पे COH की होल ट्वाइस स्लैक लाइम जो कैल्शियम आपके पास में है हाइड्रोक्साइड, ये बन जाएगा। क्लियर है, तो इसे भी आपको ध्यान में रखना है। ओके, ये रिएक्शन भी आपसे इस तरह से, तो देखिएगा ये जब आप कैल्शियम फास्फाइड और आपके पास में है दोस्तों, देखिएगा कैल्शियम कार्बाइड जो है, इन दोनों के मिक्सचर को टिन के बॉक्स में लेके आप लोग जैसे इसको किसी भी ओशियन में या जो आपके पास में सी है उसके अंदर आप इसको फेंकेंगे, तो जैसे ही आप इसको फेंकेंगे होल करके उस बॉक्स में, तो वाटर के कांटेक्ट में आते ही इमर्ज्ड होना स्टार्ट होगा। इसमें कौन कौन सी, एक तो आपके पास में फॉस्फीन और साथ में यहाँ पे एसिटिलीन HC, देखिएगा साथ में आपके पास में एसिटिलीन गैस भी होती है। ओके, तो ये इमर्ज्ड होती हुई आपको वहाँ पे नजर आती है। ओके, ये आपके पास में CH acetylene जो आपके पास में है, ये आपके पास में इस तरह से बनेगा। ये प्रोसेस आपको कंप्लीट कर दिया है। ओके, क्लियर है आपको एकदम? Okay good.
Subscribe करें हमारा Apex classes edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी YouTube videos की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex classes edutech, subscribe now.